Hello friends, मैं गौरब और क्या कभी आपने किसी को लाइव आक्टिंग के बीच तुकड़े तुकड़े होते में देखा है? Like literally, आधा कटावा इंसान? और क्या कभी किसी ने आपके माइन को रीड करने का दुस्साहस किया है? मतब मुँ से आपके शब्द नहीं निकला लेकिन कंटेस्टेंट के मुँपे तो जवाब है हजिर वेल ये कोई जेके रोलिंग के मैजिक वाइव नाम आदमी है? ये जज़े इसको गोल्डन बज़र देने में मजबूर कर गए है ऐसे हैं हमारे आज का ये कंटेस्टेंट जिससे सिव एक बार लोगों से खड़े रहके ताली बजवाने की कमिट्मेंट ले ली तो इसके बाद तो ये अपने आपके भी नहीं सुनते है कहाँ चलांगे भाई? अंतरिक्षमे गायब हो गया? वेल, अंत में आपको इसका जवाब पता चल जाएगा हम ढूल के निकालेंगे तो वाट दिस वीडियो तिल दी एंड और लिट लस गे बादेट साड़े निव वीडियो टाइटल तो भाई लोग, इस गेटसर फ्लाई मंच पर पुलाते हैं हमारे पहले कंटेस्टेंट को जो दिखता तो वैसे हैं थोड़ा कमजोर टाइप का लेकिन कहता है एकदम खड़क टाइप का 100% human voice ऐसी कौन सी आवाद निकालने जा रहे है भाई? अच्छा डिचिक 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 अपना बीट बॉक्सा ऐसे लग रहे है हम किसी human voice के नहीं बलकि DJ music कहीं मज़े ले रहे हो पिच्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त इसके पास ऐसे एक नहीं बलकि पाँच पाँच अलग-अलग sounds है अगर मैं इन में से एक sound भी copy कर पाऊँ तो वही बड़ी बात होगी क्योंकि मेरे को तो सिफ डखार मानना और हिच की लेने की आवाज आती है अफ्रेंज क्या आपने कभी किसी दादी मा को किसी talent show में नाचते वे देखा है वेल इस दादी मा ने तो सारी हदे पार कर दी जब वो state पर एक ऐसा costume पेंड कर आई और वो भी एक young और handsome पार्टनर के साथ कि सब शौक को हो गए पर टान शुलोने के कुछ चन सेकंड के बाद अपने साइमन बोई जो कि ये judge है से रहा नहीं गया और उसने दादी मा के उम्र का लिहाज नहीं करके सीधा red buzzer button दबाया और यही उसकी सबसे बड़ी भूल थी क्योंकि red button दबाते ही दादी के dance ने एक नया mode ले लिया दादी मा को तुझ ऐसे electric shock लगा और वो सीधा super saiyan मन गई उनके slow dance ने जो रफ्तार पकड़ी पूछो मत, खुदी देख लो जालता में तो क्या तड़का लगा है क्या lips और क्या tricks वा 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 दादी मा मल जावा और अपने judges तो बावरे हो गए है बावरे, उस Simon Goback को भी बाद में जख्त मार के standing ovation देना ही पड़ा न और तो और दादी ने सीधा रेड बजर से golden बजर हासल कर लिया पर सबसे important चीज क्या आप लोग में से कोई भी इसका age guess कर सकता है I will be 80 this July Old in age न, but young at heart अब भाई लोग जो क्लिप आप अभी देख रहे हो वो क्लिप Asia's Got Talent से है जहाँ आपने विलास बाव, बस्त ब्रशेज और पेंट के साथ कैन्वस में जो पोचा मारने लगे कि दो मिनिट के अंदर-अंदर कैन्वस में ही जोकर बना दिया और भाई, दो मिनिट में तो मेरी भैगी नहीं बनती है और यहाँ पर पेंटिंग बन गई और पिच्चर यहीं पर खतम नहीं होती जजस तो इसकी पेंटिंग खरीदने का बेडिंग यहारे की निलामी भी करने बैठे है अपने विलास का एक और एक जबरदस चैलेंट है और वो है उल्टा पेंटिंग करना जो हर आर्टिस के बस की बात नहीं होती है पर क्या? तुम एक बार गैस कर सकते हो कि यह अखिर बना क्या रहा है? यह बॉआई वेल, जर्णा देखो, आपसे पहले इस लडगी ने कैस कर दिया दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे या नहीं? इसे होता है बहुत भेंकर बारुस्यों से भी भेंकर होता है पर विलास आपका होज जलूर उड़ा करे लेके जाएगा बाबा क्योंकि चांपर चीज और माल हो वहाँ पर चेड़ी तो हो गाई ना और हमारा टॉम तो अदर हाथ पे हाथ धरे बैटा है आरे साइमत तुझे ही बोल रहा हूँ लेकिन कसम से ये चुहा तो कुट्टे से भी प्रो निकला देखो तो कैसे ये गैप कैसे क्रोस करेगा सिरियसली ये इस तरह पर इस हार नतीजा ये रहा आपके कम्पीटर स्कुइन स्पर अब इसको बोलते हैं सूपर से भी उपर वाला परफॉमेंस जिसमें गलती की कोई गुंजाइश ही नहीं है प्योंकि इनसान स्टेट पर सिफ एकी बार गलती कर सकता है और एकी बार उसे सुदार सकता है और पर इसके बाद ये AGD 2019 के फर्स रॉनर अप भी बने नंबर से एक्स जगलर जो जगलिंग आक्ट आप देखने चाहा रहे हो ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि ऐसी जगलिंग आक्ट आपने पहले कभी भी नहीं देखी होगी ये इतने सहजता से बाल को अपने उंगलियों पे घुमा रहे है मारो जैसे पानी में हाथ फेला हो और इसका कंट्रोल मतलब बाल घुमा के भी फिर से इसके पास ही आया कसम से यकीन ही नहीं होता इसके उपर तो लिटरली बालों की बरसात हो रही है उपर से बाल्स धन दना धन इस पर फेके जा रहा है लेकिन फिर भी ये एकदम आसानी से बे जिजक और बे खौफ होकर बाल्स को जगल कर रहा है स्टांडिंग ओवेशन तो बनता है बास क्योंकि ऐसी जगलिंग तो हमसे ना हो पाई हमारे तो भाई स्ट्रगलिंग ही ठीक है यूट्यूब में अब बुलाते है हमारे पहले नॉन हुमल कंटेस्टेंट्स जिसकी मिमिक्री की आवाज दूर तक गाओं शेहरों तक एको होती रहती है हाई एको मेरा फेवरेट फूट क्या है चिकन येस यॉर राइट इस चिकन अच्छा चलो अभी ये बताओ कि बिल्ली कैसे आवाज निकालती है जिसकी पुल याने कि उन कौन सा एनिमल देता है येस शीप वेल ये पुपट तो पुपट बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ये यूट्यूब पे कौन सा चैनल देखता है बताओ गंसेट फ्लैंग लगाज बताओ अभी तो इस पुपट का जनरल नौलेज आलियवट से भी जाद है जाद है लगाज वनसगें व्हेला सबसे चैनल कौन सा है जब इतल्ड फ्लैंग अभी सी के बात पर एक सीटी हो जाए विसल ये नुमर एएट वेल फ्रेंट्स क्या आपने कभी एक क्यूब मैजिक होते में देखा है इस कंटेस्टेंट ने तो जजस के आँखों के आमने सामने इनहीं को ही बेवकूब बना लिया ज़से कि आप देख सकते हो कि साइमन बोई ने अभी एकदम रैंडमली क्यूब को मिक्स किया है पर उसके कुछ चन सेकेंट्स बाद ही ये मेजिजियन उस सेम क्यूब एरेंजमेंट को खूब हूब और एकदम आसानी से कॉपी कर लेता है और वो भी बिना देखे और अपने इंडियन भाई बंदू भी जादू तोने के मामले में किसी से कम नहीं है इस इंडियास गॉट टालेंट के कंडेस्टेंट जाविद खान ने काड ट्रिक से ऐसा ट्रिक किया कि लॉजिक कि तो बैंड ही बच गई और अब वही चबाया हुआ कागस फिर से मैजिकली काड में चिपकाया और लगता है पूछने से पहरे ही लोगों ने इसे इतने वोट्स दे दिये कि ये आईजिटी का विनर भी बन गया वेल फ्रेंस आज ये मैंड रीडिंग वाले कपल हमें कुछ एकदम हटके करके दिखाने वाले हैं और वो तो मैंड रीडिंग से भी सौल गुना ज्यादा पावरफुल है तुध्यान बनाई रखना अपना साइमन वोई एक मिक्स जैली बीन के बैसकित से रैंडमली एक जैली बीन उठाता है और जैसे ही ये माइंड रीडर उसे खाता है उसकी माइंड रीडर जीएफ वहीं से बिना पीछे मुड़े जैली बीन का कलर बता देती है लगता है जीएफ की तीसरी आँख खुल गए और जब हाईडी रैंडमली दूसरे जैली बीन को उठाती है ये खतरनाक जीएफ अपने नाक के दम पर उस जैली बीन का स्वाद भी बता देती है और अगर ये काफी नहीं था तो आगे चलकर मेल भी रैंडमली ग्लास में जैली बीन बरके उसे कवर करती है ये जी एफ फिर से अपने कारती लानों नजरों से 100% confidence के साथ total number of जैली बीन्स 22 बता देती है पर क्या ग्लास में 22 जैली बीन्स थे? उतने थे? इतने थे? कितने थे? वो 3 बाइस ही थे पर अब यहाँ पर आता है एक ट्वीश्ट वो भी एकदम खतरनाग ट्वीश्ट जो एक ताख पूर भी अपने सीरियल्स में नहीं ला पाती उनोंने बिल्कुल भी जैजिस का माइंड नहीं रीड किया तो भाई आखिर किया क्या? वेल इन दोनों जादूई जोडों ने खड़े खड़े रहकर जज़ेस का माइंड कंट्रोल किया यकीन नहीं होता? तो खुद ही देख लो वो बोड जो स्टार्टिंग में दिखाया था उसमें पहले सही आज के होने वाले इवेंट्स लिखे थे जैसे ही उपर वाला चेन आख से जलकर मेंट हो जाएगा चुरियों की धार सीधा